तो चलिए क्लास को अब हम शुरू करते हैं और आज की क्लास में क्लास दसवीं का Ganit prashnawali 1.1 को सॉल्व करेंगे। इससे पहले वाले क्लास में हम लोग इसका इंट्रोडक्शन देखे थे और आज की क्लास में prashnawali जो 1.1 में जो सेवन क्वेश्चन है सारे क्वेश्चन को सॉल्व किए जाएंगे। तो इस क्लास को अंत तक देखिएगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ prashnawali 1.1 से आप लोग का जो क्वेश्चन का मार्क्स होंगे 2 3 4 5 मार्क्स, समझ लो कि सिर्फ 1.1 से 5 नंबर का आप लोग का इस बार आने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि prashnawali 1.1 को बहुत ही अच्छे से देखिएगा और आप लोग New Book खरीद लीजिएगा, क्योंकि पुराने बुक अब बदल गया है, ठीक है। इस बात को याद रखिए, क्योंकि पुराने बुक से बहुत सारे हमारे बच्चे भी पढ़ रहे हैं, जिनका भैया का हो या दीदी का हो या मतलब बहुत दिनों से रखा हुआ था बुक, अब आप लोग उससे पढ़ना चाहते हो तो बिल्कुल वो गलत बात है, क्योंकि आपका नया बुक आ गया है मार्केट में जाकर के आप चेक कर लेना, ठीक है। हम इसलिए सजेस्ट कर दिए ताकि आपको ये बात पता रहे, ठीक है। चलो, सबके पास किताब है। चलो, पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। क्या बोला है, एक बार पढ़िए ध्यान से। क्वेश्चन जितना अच्छे से समझेंगे उतना ही अच्छे से प्रश्न को भी हल कर पाएंगे, ठीक है। बोला है कि निम्नलिखित संख्याओं, निम्नलिखित का मतलब जानते हो क्या होता है? 10 में आ गए, शायद आपको पता नहीं होगा। निम्नलिखित का मतलब होता है नीचे, आपका नीचे प्रश्न दिए हैं कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है। अभाज्य गुणनखंड आप 7 8 में भी पढ़ते आए हो, पढ़े हो ना। अभाज्य गुणनखंड बहुत सिंपल चीज है। अब उसको करना है यहाँ पर 10वीं क्लास में, तो आप खुद से नहीं बना सकते हो, बिल्कुल बनाओगे। कैसे, आइए। पहला में 5 प्रश्न है, पहले को हल करते हैं। क्या है, 140। क्या है, 140। 140 को अभाज्य गुणनखंड करना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले रफ में जाएंगे। क्या करेंगे, पहले यहाँ 140 लिख लेंगे और यहाँ पर इक्वल का साइन लगा देंगे। हम जाएंगे रफ में, रफ में हम आए और 140 यहाँ पर लिख लिए। अब भाग विधि से जानते हो ना अभाज्य गुणनखंड, सबसे पहले छोटे नंबर से कटाएंगे। 2 होता है सबसे छोटा नंबर, ऐसे एक होता है लेकिन एक का कोई वैल्यू नहीं होता, इसलिए छोटे नंबर कटाने के लिए 2 ही माना गया है, ठीक है। 2 से कटाएंगे, 2 7 14, और ये 0 है तो 0 जब रहता है ना उसको नीचे ऐसे ही उतार लेते हैं। अगेन इसको 2 से करेंगे तो 2 तिया 6, इसमें कैरी गया 10 हो गया, तो 2 5 10, अब इसको देखो दो से कटा सकते हैं क्या? नहीं कटा सकते हो मेरे भाई। अब किससे कटाएंगे? फाइव से। फाइव सेवन जाए यानी पाँच सात पैंतीस। अगेन इसको सात से कटाएंगे, सात पूरा पूरा कट गया। जब हमने 140 का अभाज्य गुणनखंड किया तो दो दो आया, एक पाँच आया और एक सात आया। इसी को हमको काम है, इनको नहीं काम है, सिर्फ और सिर्फ इसी का काम है। हम क्या करेंगे, इसको लाएंगे, दो दो लिखेंगे, बिल्कुल, एक पांच लिखेंगे और एक सात लिखेंगे। आपका अभाज्य गुणनखंड ऐसे भी हो गया। यदि आप चाहते हो इसको और अच्छे से सेपरेट कर लें तो दो कितना है, दो गो, तो इसको दो के पावर दो लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, दोनों बात एक ही है, लेकिन ऐसे कर लो अच्छा रहेगा, एग्जामिनर आपको खुश हो जाएगा देख करके कि बच्चा पढ़ने वाला है। पाँच कितना है, एक, तो इसको पाँच के पावर एक लिख दो। और सात कितना है, एक, सात के पावर एक। और एग्जाम में इसको नहीं दिखाना है, इसको रफ में लेकर के जाना है। अब वहीं पर ये लिखा पोती मत कर देना, ठीक है, इसको रफ में करना। एग्जामिनर जब आपके एग्जाम में जब क्वेश्चन आए तो इसको देखता है, ये नहीं देखेगा, इसको रफ में करिएगा, वहां पर बगल में भी नहीं करना है, नहीं तो कचड़ा हो जाएगा, वो देखने में भी बेकार लगने लग जाता है, ठीक है। तो सिर्फ आपको इतना करना है, इसको रफ में करना है, याद रहेगा ना मेरा बात, भूलना नहीं है एग्जाम में, ठीक है। चलो इसका दूसरा देखो, दूसरा क्या है, एक सौ छप्पन। देखो हम आप लोग को बहुत स्लो पढ़ाते हैं, चाहेंगे तो बहुत फास्ट पढ़ा सकते हैं, लेकिन हम सोचते हैं ना आप लोग बिल्कुल स्लो चलो और एक ही बार में सारे चीज़ों को सीख जाओ। बार बार रिवीजन करने का टाइम किसी को नहीं मिलता, क्योंकि आपका भी सिर्फ मैथ ही तो नहीं पढ़ना है, मैथ पढ़ना है, फिजिक्स पढ़ना है, केमिस्ट्री पढ़ना है, बायो पढ़ना है, हिंदी पढ़ना है, इंग्लिश पढ़ना है, सोशल साइंस में पाँच तीन शायद तीन या चार बुक होगा आपका, तो बहुत सारा बुक पढ़ना होता है टेंथ क्लास में। इसलिए हम बिल्कुल स्लो चलेंगे और एक ही बार में सारे चीज़ आप लोग को बताने की कोशिश करेंगे, बाद में रिवीजन भी नहीं करें फिर भी आपका कंप्लीट हो जाए। अब क्या करेंगे, एक सौ छप्पन का क्या करेंगे, एक सौ छप्पन का भी अभाज्य गुणनखंड ही करेंगे। तो यहाँ पर करते हैं एक सौ छप्पन का। सबसे पहले कितना से कटाए, छोटा नंबर क्या है, दो, दो से कटाते हैं, कितना होगा, दो सात चौदह, इसमें हासिल गया सोलह हो गया, दो आठ है सोलह। अगेन इसको दो से कटाएंगे, दो तिया छः, दो नवा अठारह। अगेन इसको तीन से कटाएंगे, तीन तेरह उनचालीस, पूरा पूरा कट गया ना। अभी तेरह बाकी है, तेरह को भी कटा दो, तेरह को तेरह से ही कटा दो। यानी जब हमने इसको अभाज्य गुणनखंड किया, दो दो आया है और एक तीन आया है और एक तेरह आया है। इसको कैसे लिख सकते हो, दो के पावर दो और ये तीन के पावर तीन एक है ना, तीन के पावर एक, पाँच तेरह कितना है एक बार, तो तेरह के पावर एक हो जाएगा, ठीक है। अगेन तीसरा कर पाए, ठीक है। तीसरा है कि अड़तीस पच्चीस, क्या है अड़तीस पच्चीस। अब अड़तीस पच्चीस को करेंगे तो सबसे पहले तो यहाँ लिख लेंगे अड़तीस पच्चीस, अड़तीस पच्चीस और अड़तीस पच्चीस यहाँ डालेंगे, ये देखो अड़तीस पच्चीस, अड़तीस पच्चीस को करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे, छोटे नंबर से, दो से तो होगा नहीं, तीन से होगा, तीन एक बार में तीन दूना छः और एक कितना हो जाएगा बाईस, तीन साते इक्कीस और तीन पाँचे पंद्रह। अगेन इसको तीन से करेंगे, तीन चौका बारह, तीन दूना छः, तीन पाँचे पंद्रह। अगेन इसको तीन से करें कटेगा क्या, तीन एक, तीन चौका बारह, तीन से नहीं कटेगा, पाँच से डायरेक्ट, पाँच आठ चालीस और पच्चीस। अगेन इसको पाँच से करेंगे, सत्रह पच्चे पचासी, अगेन इसको सत्रह से करेंगे, ये पूरा पूरा कट गया। यानी जब अड़तीस पच्चीस को अभाज्य गुणनखंड किया तो तीन दो आया है, पाँच दो आया है और एक सत्रह आया है। तो लिख लेंगे तीन के पावर तीन, नहीं तीन के पावर दो ना, दो ही है, और पाँच भी कितना है, दो है, और सत्रह एक है, तो एक, ठीक है, कंप्लीट है। आप आंसर भी मैच करा सकते हो, आंसर देखते चलोगे तो आपको कॉन्फिडेंस थोड़ा डेवलप होता है कि हमारा आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। हमें तो पता है कि आंसर आ रहा है, मेरे को देखने की जरूरत नहीं होता है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर आंसर को मैच कराते चलो, ठीक है, सबका आंसर आएगा, क्यों नहीं आएगा, सही से बनाओगे सब आएगा, ठीक है। कमेंट करते रहते हैं कि सर आंसर देखते रहो, आंसर देखने से कोई प्रॉफिट नहीं होता है ऐसे, ठीक है। अगला है पाँच हजार पाँच, पाँच हजार पाँच। अब पाँच हजार पाँच को करना है तो सबसे पहले यहाँ पर आएंगे रफ में, यहाँ कर लेते हैं पाँच हजार पाँच का। तो सबसे पहले पाँच से ही करते हैं, तो ये हो जाएगा एक हज़ार एक। फिर इसको हम कितना से करें, पाँच से कटेगा क्या, पाँच से नहीं कटेगा, सात से कटेगा, सात एक बार में, और तीस हो गया सात चौका अट्ठाईस और सत्तरी का इक्कीस। अगेन इसको कितना से कटाएं, ग्यारह से, ग्यारह एक बार में तैंतीस हो गया, ग्यारह तिया तैंतीस, फिर तेरह से कटा देंगे, पूरा पूरा खत्म। यानी हमारा पाँच सात ग्यारह और तेरह आ गया। तो इसको क्या लिख सकते हैं कि पाँच एक आया है, सात एक आया है, ग्यारह भी एक और तेरह भी एक आया है। पांचवा पांचवा है चौहत्तर उनतीस, चौहत्तर उनतीस, चौहत्तर उनतीस के लिए यहाँ पर करेंगे चौहत्तर उनतीस। देखो चौहत्तर उनतीस का ना तीन से होगा, ना पाँच से, ना सात से, ना नौ से, ग्यारह से चांस है क्या? नहीं, तेरह से भी नहीं, पंद्रह नहीं, सोलह, सत्रह से डायरेक्ट होगा क्या? सत्रह से होगा। सत्रह चौका अड़सठ, अड़सठ छाछठ, सत्रह ती इक्यावन, सत्रह ती इक्यावन और इक्यावन और नौ कितना, नौ है कि कितना है? अब से करते हैं। सत्रह चौका अड़सठ, अड़सठ उनहत्तर सत्तर इकहत्तर बहत्तर तिहत्तर चौहत्तर, ये बासठ हो गया। सत्रह ती इक्यावन, इक्यावन इक्यावन इक्यावन, ये तोरा जय हो। सत्रह चौका अड़सठ छः, सत्रह ती इक्यावन, इक्यावन बावन तिरपन चौवन पचपन छप्पन सत्तावन अट्ठावन उनसठ साठ इकसठ बासठ। अब ये बासठ हो गया। सत्रह चौका अड़सठ, अड़सठ और इसमें गया छः, तो ये बासठ हो गया। सत्रह ती इक्यावन, इक्यावन और यहाँ से कितना ग्यारह आ जाएगा, तो एक सौ उन्नीस, सत्रह सात एक सौ उन्नीस। अगेन इसको कितना से करेंगे, चार सौ सैंतीस है तो चार सौ सैंतीस को यदि हम उन्नीस से करेंगे तो हो जाएगा उन्नीस दूनी अड़तीस और इसमें जाएगा कितना अड़तीस, उनचालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस, संतावन, उन्नीस तीस, उन्नीस पाँच संतावन, उन्नीस तीस संतावन, उन्नीस तीस संतावन ना, उन्नीस तीस संतावन और ये तेईस से एक खत्म। यानी इसका जो हमने अभाज्य गुणनखंड किया सत्रह, उन्नीस और तेईस आ गया। इसको राइट कर सकते हो कि सत्रह जो है एक है, उन्नीस हमारा एक है और तेईस भी एक है। ये देखो आपका आंसर आ गया। तो पहला प्रश्न हम लोग का कंप्लीट होता है। अब हम लोग दूसरा देखेंगे। चलो दूसरा आपका प्रश्न है कि पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ इंटू एलसीएम होता है। हमने इसका इंट्रोडक्शन में बताया था, ठीक है, कि क्या होता है दो संख्याओं का गुणनफल। शायद आप लोग को याद भी होगा कि दो संख्याओं का गुणनफल जो होता है एचसीएफ इंटू एलसीएम होता है। लेकिन यहाँ पर कुछ अलग क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, टू का पहला है छब्बीस और छब्बीस और इक्यानवे, छब्बीस और इक्यानवे। इसका क्या करना है कि एचसीएफ निकालना है, एलसीएम निकालना है और उसको फिर जांच भी करना है, ठीक है। तो बहुत इजी है, आप लोग जो पहले एलसीएम पढ़े हो वो एलसीएम नहीं, यहाँ पर दूसरा कुछ एलसीएम काम करता है। कैसे? तो पहले क्या करेंगे, 26 का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, उसके बाद क्या है इक्यानवे, इक्यानवे का भी अभाज्य गुणनखंड। तो हम आएंगे रफ पेज में और 26 का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, 2 से 13 बार में, और ये 13 से कैंसिल। इक्यानवे है, इक्यानवे का भी निकालेंगे, 2 से तो होगा नहीं, 3 से होगा, 3 से भी नहीं होगा, इसको 7 से करते हैं, तेरह सात इक्यानवे और 13 हो गया कट, यानी 26 का अभाज्य गुणनखंड 2 और 13 होगा। हमने लिख लिया 26 का अभाज्य गुणनखंड। इक्यानवे का अभाज्य गुणनखंड 7 गुना 13 होगा। अब देखो आपको निकालना है एचसीएफ, तो कहेंगे एचसीएफ बराबर, एचसीएफ कैसे निकालते हैं दो संख्याओं में, तो दोनों में जो कॉमन हो, कॉमन का मतलब एक दोनों में मिलने वाला, कॉमन का मतलब क्या होता है दोनों में वो मिले, ठीक है। तो इसमें दोनों में मिलने वाला कौन है, दो है क्या, दो तो दोनों में नहीं मिल रहा है, तेरह, हाँ तेरह है, तेरह इसमें भी है और तेरह इसमें भी है, तो तेरह को क्या करेंगे ऐसे कर लेंगे, तेरह जो है हमारा मिल रहा है, तो इस दो तेरह में से एक तेरह को लिख लेंगे। और ऐसा कोई है जो दोनों में मिल रहा है, है क्या? नहीं है, सिर्फ तेरह जो है दोनों में मिल रहा है, तो उन दोनों तेरह में से सिर्फ एक तेरह लिखेंगे। तो हमने दोनों में से एक तेरह को राइट किया, समझ में आया। तो एचसीएफ जो आया तेरह हो गया। ये देखो एलसीएम एचसीएफ निकालने का तरीका ये हो गया। अब हमें एलसीएम निकालना है, एलसीएम ही बोला है ना, हाँ एलसीएम कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले जो एचसीएफ आपका जो आया है उसको हम लोग लिख लेते हैं, और उसके बाद जो हमारा बच गया है, जो नहीं मिल रहा है, जैसे दो नहीं मिला, सात नहीं मिला, उन सबको क्या करते हैं एलसीएम में लिख लेंगे। तो दो नहीं मिलने वाला था और एक सात नहीं मिलने वाला था, अब इनको क्या करेंगे गुना, तो गुना करेंगे तो क्या होगा, देखो तो तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस को सात से गुना करेंगे, सात छक बयालीस के दो, सात दूनी चौदह, चौदह और ये बयालीस है ना चार, चौदह चार अठारह, ये आ गया एक सौ बयासी। कितना आ गया एक सौ बयासी।
तो देखो हमारा इन दोनों संख्याओं का एचसीएफ भी आ गया और एलसीएम भी आ गया। इस तरीका से आप बहुत अच्छे से निकाल सकते हो, बस आपको अभाज्य गुणनखंड आना चाहिए। और ये काम जो हम किए हैं यहाँ पर, ये देखो ये घेरने वाला, इसको एग्जाम में नहीं घेरिएगा, बस आपको यहाँ पर समझाने के लिए याद रहे आपको हमेशा, इसलिए हमने बताया, ठीक है, कि दो में से एक लिखते हैं। लेकिन आप लोग एग्जाम जब देने जाइएगा फाइनल, वहां पर ऐसे घेरिएगा नहीं, नहीं तो एग्जामिनर गुस्सा हो जाएगा, बोलेगा हमको सिखाने आए हो कि सीखे हमको दिखाने आए हो, ठीक है, ऐसा बोलेगा और आपको नंबर काट सकता है, गुस्सा वाला होगा तो, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना, बस समझने के लिए ऐसे हमने घेरा लगाया था, समझ गए बात को हम क्या करना चाह रहे हैं ना, ठीक है। तो एचसीएफ आ गया, एलसीएम आ गया। अब क्या बोला है कि दो संख्याओं का गुणनफल अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यानी प्रश्न से आपका प्रश्न बोला गया है कि दो संख्याओं का गुणनफल जो है, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, एचसीएफ गुना एलसीएम, एफ होता है फार्मूला। तो दो संख्याओं का गुणनफल, तो ये दो संख्या है कौन, दो संख्या जो दिया गया है क्या है, 26 और 91। हमने लिख लिया, दोनों को गुना कर दिया क्योंकि गुणनफल का बात किया है। अब बराबर में एचसीएफ, एचसीएफ क्या है, 13 है, और एलसीएम क्या है, 182 है। अब क्या करेंगे, दोनों को गुना करेंगे, तो 91 और 26 को करेंगे गुना लिखकर यहाँ एक सौ बयासी और 13 को गुना करेंगे, तो गुना करो, इक्यानवे को 26 में गुना करेंगे। सब जो काम कर रहे हैं ना, ये वाला चीज ये रफ में करना है, तो करेंगे छब्बीस और इका छब्बीस और इक्यानवे का गुना तो छः, नौ छः चौवन की चौवन, दो गुना एक दो, नौ दूना अठारह, यहाँ से छः छः और पाँच पाँच दस तीन तेरह और ये कितना एक एक दो, तेईस छाछठ आ गया। जब हमने छब्बीस इक्यानवे को गुना किया तो तेईस छाछठ आ गया, और एक सौ बयासी और तेरह गुना करेंगे तो तीन दूना छः की छः आठ और कितना हो जाएगा एक, तीन दो छः, यानी ये भी कितना आएगा तेईस छाछठ ही आएगा। हमने इसको कंप्लीट गुना करके दिखा दे क्या, ऐसे नहीं किए हैं, डायरेक्ट किए हैं, लेकिन आपको दिखा देते हैं कि जब हम एक सौ बयासी और तेरह का भी गुना करेंगे ना, एक सौ बयासी और तेरह का गुना करेंगे, तीन दूना छः, अठारह का चौबीस के चार, और ये तीन आ दो पाँच, ये दो, ये आठ और ये एक, गुना करो तो छः का छः, चार दो छः, आठ पाँच तेरह के तीन, एक और हासिल दो, तेईस छाछठ, यानी दोनों को गुना किए देखो बराबर आ गया। जब बराबर आ गया तो समझ लो कि आपका ये एचसीएफ एलसीएम सारे चीज सही है। तो जब भी आपका इक्वेशन आएगा कितने मार्क्स का आएगा, टू मार्क्स का आने वाला है, तो इसलिए ध्यान से इसको बनाइएगा। और ये जो काम कर रहे हैं रफ में करना है, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को पहला प्रश्न दूसरा का समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसका अगला देखते हैं।
एक अच्छे से आप लोग को समझ में आ जाएगा ना तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, आप सही से करना सीख जाओगे, ठीक है। ये कोई बड़ी चीज़ थोड़ी है, ये सब बहुत ईजी चीज़ है, बहुत ईजी। और इतना ईजी है कि आपके एग्जाम में जब आए बिल्कुल सुकून से बनाओगे। कब? जब अच्छे से पढ़े रहोगे तब, ठीक है। और ये आपका कोर्स जो है ना पाँच महीना में खत्म हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। पाँच महीना में पढ़ा देंगे, उसके बाद रिवीजन करना है, ठीक है। चलो दूसरा है, दूसरा का दूसरा ये क्या है, 510 और 510 और बानवे, 510 और 92, ओके। तो सबसे पहले क्या करेंगे, 510 का गुणनखंड और बानवे का गुणनखंड, ठीक है। आइए इधर रफ में 510 का करते हैं, दो से करें हो जाएगा, दो दूनी के चार, दो पाँचे दस और ये जीरो, दो पाँचे दस, दो सौ पचपन बार में पूरा पूरा कट जाएगा। अब इसको करते हैं, दो से तो जाएगा नहीं, तीन से, तीन से हो जाएगा, तीन आठे चौबीस, तीन पाँचे पंद्रह, पाँच से करेंगे पाँच और ये सत्रह पाँचे पचासी, यानी हमारा पाँच सौ दस का भाज्य गुणनखंड में दो मिला है, तीन मिला है और पाँच मिला है और एक सत्रह मिला है। ये सत्रह से कटाओगे तो पूरा पूरा कट जाएगा। बानवे का करो, बानवे का करेंगे दो से, दो चौका आठ, दो छक्का बारह, दो से करेंगे ये हो जाएगा तेईस दूनी छियालीस, अब यहाँ पर बच गया तेईस और पूरा पूरा कट गया, यानी इसका आया है दो, दो और तेईस। हमें निकालना है पहले एच सी एफ। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को फर्स्ट प्रश्न देख करके समझ में कुछ आया होगा। तो एच सी एफ निकालने के लिए क्या करते हैं, जोड़ा लगाते हैं दोनों में जो मिलेगा। ये दो लेकर चले तो दो यहाँ है और यहाँ भी है, तीन दोनों में से क्या करेंगे, इसको जोड़ा लगा देंगे और दो में से कितना लिखेंगे, एक। और देखो तो इसमें तीन है नहीं है, पाँच नहीं है, सत्रह नहीं है। अब इसमें हम देख रहे हैं कि दोनों में जो हो वो कुछ नहीं है। अब तो हमारा सिर्फ और सिर्फ दो है, तो एच सी एफ हमारा दो हो गया। अब क्या निकालेंगे, एलसीएम। एलसीएम में क्या करते हैं, जो एचसीएफ आया है उसको लिख लेंगे, अब बाकी जो नहीं मिलने वाला है टोटल को लिख लेंगे। तीन पाँच सत्रह दो तेईस सब लिखेंगे, तीन पाँच सत्रह और ये दो और ये तेईस, इन सबको लिख करके गुना कर देंगे। गुना करिए, दो तीन छः, छः पाँच तीस, तीस दूनी साठ, साठ और सत्रह से और फिर तेईस ले करेंगे। पहले साठ सत्रह गुना करते हैं तो जीरो सात छक बयालीस और ये जीरो ये साठ, ये जीरो दो छः चार दस, फिर तेईस ले करेंगे ये जीरो तीन दूना छः जीरो, ये तीन, ये जीरो चार जीरो दो, देखो कितना आया, जीरो छः चार और ये तेईस, तेईस चार सौ साठ आया है। तो हम इसको हटा देते हैं, ठीक है, तेईस चार सौ साठ आया है ना, तेईस चार सौ साठ यहाँ, तेईस चार सौ साठ हम लिख लेंगे। ये आपका आया एलसीएम। अब हमें चेक करना है कि दो संख्याओं का गुणनफल, ये फार्मूला को लिखेंगे, दो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, एलसीएम गुना एचसीएफ, एलसीएम गुना एचसीएफ। दो संख्या कौन है, 510 और बानवे है, इसको गुना करेंगे आ, कितना है, एलसीएम एचसीएफ है दो और एलसीएम है तेईस चार सौ साठ। तो हम क्या करते हैं, इनको गुना करेंगे 510 और बानवे को, 510 और बानवे को गुना कराएंगे तो जीरो दो पाँच दो दस, ये जीरो नौ नौ पाँच पैंतालीस, ये जीरो दो नौ छः चार, छियालीस नौ सौ बीस, छियालीस नौ सौ बीस और तेईस चार सौ साठ को दो से करेंगे तो भी कितना आएगा, छियालीस नौ सौ बीस, योर प्रूफ आंसर। ठीक है, तो जब भी आपको प्रश्न आए आप आराम से ऐसे बनाओ और आंसर पाओ और मार्क्स भी पाओ। ठीक है, तो ये है आप लोग का प्रश्न संख्या दो। अब हम प्रश्न संख्या तीन देखेंगे। ठीक है, दूसरा का तीसरा। देखो मेहनत इतना कर रहे हैं और आप लोग नहीं पढ़ोगे तो फिर क्या होगा बताओ। इसलिए मेरे भाई आप लोग जरूर मेहनत करो, ठीक है ना। आप ही लोग के लिए हम इतना गर्मी में मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। और ये न्यू बैच लाने का मेरा मकसद ये था ना कि आप लोग का अच्छे से तैयारी हो सके न्यू बुक के अकॉर्डिंग। नहीं तो बहुत दिन से हमारे पास कॉल आ रहा था, लेकिन हमने फिर सोचा चलो कितना बच्चे हम लोग से बोल रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो क्यों ना एक नया बैच लाया जाए, ठीक है। इसलिए हमने नया बैच स्टार्ट किया है। तो जिनको ज्वाइन करना है जल्द से जल्द जा कर के ज्वाइन करिए। चार सौ निन्यानवे रुपया लग रहा है, हम पूरा फुल कोर्स पढ़ाएंगे, नोट्स देंगे, डाउट क्लास देंगे, कोई ज़्यादा थोड़ी लग रहा है। तो ज्वाइन करो जिनको ज्वाइन करना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप है या लास्ट में प्ले स्टोर से Download भी करके आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हो। नहीं चीज़ आ रहा है समझ में तो कॉल कर लो, डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है। चलो तीन सौ छत्तीस और चौवन, तीन सौ छत्तीस और चौवन, ठीक है। अब तीन सौ छत्तीस और चौवन का देखो क्या करेंगे। पहले तीन सौ छत्तीस का हम करेंगे अभाज्य गुणनखंड, उसके बाद चौवन का। तीन सौ छत्तीस का करो, दो से करते हैं एक बार में, दो छक्का बारह, दो आठे सोलह, दो से आठ और ये दो, अगेन दो से चार और एक, ये हो गया तीन सौ छत्तीस है ना, चेक कर लो, हाँ तीन सौ छत्तीस है। हमने पहले दो से किया एक बार में, तेरह दो छक्का बारह, ये सोलह दो आठे सोलह, सही है, दो आठे सोलह और यह चार होगा, गलत कर दिया हमने, दो आठे सोलह, दो चौका आठ होगा चौरासी, अभी हो जाएगा बयालीस। अगेन इसको दो से करेंगे इक्कीस, अगेन तीन से करेंगे सात, अगेन सात से कट गया। दो कितना है चार, दो है चार और एक है तीन और एक है सात। चौवन का करेंगे, दो से सत्ताईस, तीन से नौ, तीन से तीन, एक दो है और दो नहीं तीन तीन है, ठीक है। एचसीएफ निकालो, एचसीएफ क्या होगा, ये देखो दोनों में दो मिल रहा है, हमने राइट किया, ये तीन भी दोनों में मिल रहा है, हमने राइट किया, तो तीन दूना छः, एचसीएफ छः आ गया। एलसीएम निकालेंगे, पहले जो एचसीएफ आया है उसको लिख लेते हैं, अब बाकी जो बच गया सबको लिखो। तीन को दो है, हमने राइट किया, एक सात है राइट किया, दो तीन है इसको भी राइट किया। अब इसको गुना, इतना हो गया, सबको समझ में आया ना। अब इसको गुना करते हैं, एलसीएम कितना आएगा हमारा, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस और सात से करेंगे, अड़तालीस सात से, आठ सात छप्पन की छः हासिल पाँच, सात चौका अट्ठाईस, दो तीस तैंतीस, इतना आ गया। फिर इसको तितरी का नौ, नौ से करेंगे, ये कितना हो जाएगा, नौ चौका छत्तीस, नौ पचहत्तर, नौ छः चौवन की चार, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस बीस, ये दो, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस और हासिल तीन, तीस, तीस चौबीस आ जाएगा। कितना आएगा, तीस चौबीस, ठीक है। एलसीएम हमारा आ गया तीस चौबीस। अब क्या करेंगे, अब हम लिखेंगे कि दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, एचसीएफ इंटू एलसीएम। दो संख्या कौन कौन है, दो संख्या हमारा छः है, नहीं छः थोड़ी है, तीन सौ छत्तीस और चौवन है, और एचसीएफ कितना है छः और एलसीएम लाए हैं तीस चौबीस। इसको गुना करेंगे तो तीन सौ छत्तीस और चौवन से, तीन सौ छत्तीस और चौवन से करेंगे, सात चौका चौबीस की चार हासिल दो, तीन चौका बारह दो चौदह, तीन चौका बारह और हासिल तेरह, पाँच छक्का तीस, पाँच तीन पंद्रह, तीन अठारह, पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह, ये चार, ये चार, आठ तीन ग्यारह की एक, छः एक सात एक आठ, अठारह एक सौ चौवालीस, ये आया है अठारह एक सौ चौवालीस। और इसको भी करेंगे छः चौका चौबीस, छः दूनी बारह दो चौदह और ये एक और छतरी अठारह, अठारह एक सौ चौदह चौवालीस। <coughs> देखो हमारा दोनों कंप्लीट आंसर आ गया। तो जब भी आपको ये प्रश्न पूछे आप ऐसे बनाओ और दो मार्क्स लाओ, तो हमेशा मेरे भाई याद रखना, जब भी आपको ऐसा प्रश्न पूछेंगे तो आपको घबराना नहीं है, अच्छे से इसको सॉल्व करना है, ठीक है ना। घबराओगे तो फिर बन नहीं पाएगा, समझ गए। इसको थोड़ा हटा लेते हैं, ठीक है। चलो तो हमारा दूसरा जो प्रश्न था वो कंप्लीट होता है इसी के साथ। अब हम इसका तीसरा देखेंगे। देखो बहुत स्लो क्लास चला रहे हैं, क्यों? क्योंकि आप लोगों को हर एक चीज़ गुना कर करके दिखा रहे हैं, समझा रहे हैं, ताकि आप लोगों का जो कन्फ्यूजन रहता है बाकी टीचरों के जैसा हम नहीं कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम जानते हैं कि आप लोग पहली बार पढ़ रहे होंगे तो आपको बहुत सारे समस्या आ रहा होगा, उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ही हम आप लोग के साथ इतना मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, और दूसरे काम के लिए नहीं कर रहे हैं। और जल्दी हम डिजिटल बोर्ड ले लेंगे यार, ठीक है। डिजिटल बोर्ड में हमारा अब देर नहीं है, जल्दी ही डिजिटल बोर्ड आ जाएगा। कुछ दिन बस इस बोर्ड पर या हम पेज पर पढ़ाते हैं तो वो समस्या ख़त्म हो जाएगी, फिर डिजिटल बोर्ड आने वाली है तो फिर हमारा स्टार्ट होगा। डिजिटल बोर्ड मंगवाए थे लेकिन ख़राब निकल गया था, तो फिर हमने उसको रिटर्न किया और सोचे कि अगले साल मतलब जनवरी से हम अपना डिजिटल बोर्ड ला देंगे, ठीक है। तो उस टाइम ज़रूर आप लोग पढ़िएगा, बट अभी हमारे पास नहीं है डिजिटल बोर्ड, मंगवाए थे बस कुछ उसमें प्रॉब्लम आ गया था जो कि हमें पसंद नहीं है, फिर हमने उसको रिटर्न कर दिया था, ठीक है। तो जब आएगा जनवरी से, मेरे ख्याल से लगता है कुछ टाइम से ही हम मंगवाएंगे, क्योंकि अभी मंगवाने से कोई प्रॉफिट है नहीं, कोई अभी ऑफर भी नहीं है, ठीक है। दिवाली में यदि ऑफर आता है तो ले लेंगे, नहीं मिलेगा तो हम जनवरी में लेंगे, क्योंकि उस टाइम पे कुछ मिलता है सस्ता, ठीक है। बस डिजिटल बोर्ड से ऐसे कोई मतलब नहीं है, जहाँ हो पढ़ना होता है आप लोग कहीं भी पढ़ लोगे, चाहे हम पेज पर पढ़ाएँ चाहे हम बोर्ड पर पढ़ाएँ। बस होता है कि आप लोग को तो उससे फ़ायदा नहीं, लेकिन हम लोग को उसमें फ़ायदा होता है कि पढ़ाने में डिजिटल बोर्ड में थोड़ा आराम मिलता है, ठीक है। बाकी ये सब बात आप लोग जानकर क्या करोगे। हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। जस्ट जो क्वेश्चन नंबर टू किया है ना, उसी की तरह क्वेश्चन नंबर थ्री भी होगा। क्या है? बारह, पंद्रह और इक्कीस, बस इसमें तीन है, बारह, पंद्रह और इक्कीस, बारह पंद्रह और इक्कीस है। तो बारह पंद्रह इक्कीस क्या करेंगे, क्या करेंगे सबसे पहले बारह का पहले अभाज्य गुणनखंड, फिर पंद्रह का करेंगे, अगेन इसको इक्कीस का करेंगे। बारह का करेंगे तो दो दो और ये तीन होगा। हमने डायरेक्ट कर लिया क्योंकि हमें पता है, आप लोग भी नहीं पता चल रहा है, तो इधर बारह का तोड़ दो। पंद्रह का करेंगे तो तीन और पाँच होगा, तीन पाँच पंद्रह। इक्कीस का करेंगे तो तीन और सात होगा। तो देखो तो यहाँ से एसीएफ क्या होगा, जो तीनों में, मतलब तीन जब दे दिया तीन संख्या तो तीनों में देखेंगे, जब दो देगा दोनों में देखेंगे, जब चार देगा तो चारों में देखेंगे। कंसेप्ट समझ में आ गया? तो तीनों में मिलाएंगे कौन है, दो तो तीनों में है नहीं, लेकिन तीन हमारा तीनों में है, तो तीन तीनों में से कितना लिखेंगे, एक तीन को लिख लेंगे जो कॉमन मिलेगा, और कोई है नहीं है, यानी हमारा एचसीएफ तीन आ गया। अब हम एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम में क्या होता है, जस्ट वही मेथड कि जो पहले एचसीएफ आया है ना उसको लिख लो, उसके बाद जो बच गया सारे को लिख लो। तो दो को दो बचा है उनको हमने राइट किया, उसके बाद यहाँ पाँच बाकी है, पाँच को राइट किया, उसके बाद सात, तो सात को भी हमने राइट कर लिया। अब इन सबको गुना कर देंगे, तीन दूना छः, छः दूनी बारह, बारह पच्चीस साठ, साठ ले और सात से करेंगे सात छः बयालीस यानी चार सौ बीस आ जाएगा। ठीक है, ये हमारा एलसीएम आ गया। इसको चेक करने की जरूरत नहीं है क्वेश्चन नंबर टू के जैसा कि दो संख्या का गुणनफल एचसीएफ इंटू एलसीएम होता है, तो यहाँ चेक करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट ही आपको बना देना है। तो पहला हम लोग का कंप्लीट। दूसरा क्या है, सत्रह तेईस और उनतीस, सत्रह तेईस और उनतीस, ये क्वेश्चन है। सत्रह का करेंगे तो क्या होगा, एक गुना सत्रह तो लिख सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सत्रह का फैक्टर होता नहीं है गुणनखंड। तेईस का भी नहीं होता, एक गुना तेईस लिख सकते हैं। उनतीस का लिखेंगे एक गुना उनतीस, ठीक है। इसमें तो कोई किसी का नहीं मिलने वाला, लेकिन एक सब में मिल जाता है। जब किसी में कुछ नहीं मिलता है तो एक मिलता है, तो वही हमारा एचसीएफ का आंसर एक हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ से एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम क्या होगा, जो एचसीएफ आया उसको लिख लेंगे, जो बच गया सारे को लिख लेंगे। तो क्या क्या बचा, सत्रह तेईस और उनतीस, इनको क्या करेंगे गुना। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सत्रह गुना करेंगे तेईस के साथ, सत्रह तीन इक्यावन, सत्रह दूनी चौंतीस, या एक नौ तीन, तीन सौ इक्यानवे, फिर उनतीस ले कर देंगे तो उनतीस गुण एक, नौ नौ इक्यासी के एक हासिल आठ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस तीन तीस, अब पाँच पैंतीस, ये दो नौ दूनी अठारह, तीन दूना छः एक सात, ये नौ ये तीन आठ पाँच तेरह की तीन, सात तीन दस एक ग्यारह, कितना आ गया ग्यारह तीन तीन नौ, आपका एलसीएम ये हो गया। अगला देखिए तीसरा, इसका तीसरा क्या है, आठ नौ पच्चीस, आठ नौ और पच्चीस है। सबसे पहले आठ का तोड़ेंगे, आठ का होगा दो गुना दो गुना दो, नौ का तोड़ेंगे तीन गुना तीन, पच्चीस का तोड़ेंगे पाँच गुना पाँच। देखो तो कोई किसी में मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा है। तो जब नहीं मिलता है तो उसको हम क्या कहेंगे? जब कुछ नहीं मिले तीनों में, चाहे दोनों में, चाहे चारों में, उसका एचसीएफ एक हो जाता है। अब एलसीएम निकालना है तो एलसीएम में क्या करते हैं, जो एचसीएफ है उसको लिख लेंगे और जो बच गए सारे को लिख लेंगे। दो को तीन है, दो नहीं तीन दो है, हमने राइट किया, दो को तीन है हमने राइट किया, और दो को पाँच है हमने राइट किया। सबको गुना कर दो, पचास पच्चीस, पच्चीस तीन पचहत्तर, पचहत्तर और तीन से करेंगे तो पचहत्तर और तीन से करेंगे तो कितना होगा, पाँच तीन पंद्रह, सत्तरी का इक्कीस, इक्कीस इक्कीस और एक बाईस, दो सौ पच्चीस। ठीक है, ये हो गया। दो सौ पच्चीस को दो दूनी के चार, चार दूनी आठ से कर देंगे तो कितना होगा, यहाँ पर रेट लिखते हैं आठ पाँच चालीस की जीरो हासिल चार, आठ दूनी सोलह चार बीस, आठ दूनी सोलह सोलह अच्छा दो अठारह, अठारह सौ आपका आंसर। अब आंसर मैच करा सकते हो कि क्या हमारा तीनों का आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, सबका आंसर आ रहा होगा, ट्राई दिस। और तीसरा का कितना, चार सौ बीस और तीन सही है, वो तो हटा दिया है क्या, नहीं है, चार सौ बीस और तीन सही है। आ, दूसरा का कितना है, ग्यारह उनचालीस। अच्छा ग्यारह उनचालीस हमने डायरेक्ट लिख दिया क्या यार, इसको हमने सही से किया था ना, ये हम लोग सही किए हैं ना। ये तीन सौ इतना आया था, तीन सौ इतना से और उनतीस ले करेंगे। इस बुक में गलत आंसर दिया, ग्यारह उनचालीस नहीं हो सकता, ग्यारह तीन सौ उनचालीस होगा। ठीक है, और एलसीएम कितना इसका अठारह सौ एक। ठीक है, सारे सही है, सिर्फ आपके बुक में यहाँ पर एक तीन छोड़ दिया है, क्योंकि गुना करके आप चेक करो ना सही से, इतना ही आएगा। ठीक है, समझ में आया सबको, किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन कंप्लीट हो गया, चार की तरफ चलते हैं। देखो चौक और इस ग्रीन बोर्ड पर पढ़ाने में बहुत मेहनत लगता है। हम कोशिश करेंगे अगले क्लास से आप लोग को पेज पर ही पढ़ाएंगे। पेज पर थोड़ा हम लोग को हमको रेस्ट मिलता है, और आप लोगों को तो पढ़ने से मतलब है, आप हम कहीं पढ़ाएं आपको कंसेप्ट समझने से मतलब है। देखो इसको कितना हटाना पड़ता है, डिलीट करना पड़ता है, बहुत मेहनत पड़ता है चौक से पढ़ाने में। क्या है पांचवा नहीं चौथा, चौथा आपका प्रश्न है कि जो एचसीएफ है, ये क्वेश्चन आएगा इस बार एग्जाम में, जो एचसीएफ है वो आपको गिवन है 306 और छः सौ सत्तावन, इसका एचसीएफ है 9, क्या है 9, और आपको इसका एलसीएम बताना है। क्या बताना है कि एलसीएम क्या होगा, किसका, 306 और छः सौ सत्तावन का। तो कैसे बताओगे? जो बच्चों बच्चों वाला जो होता है एलसीएम वैसे निकालोगे? नहीं, कैसे निकालोगे? आपको एक फार्मूला याद है कि दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है? दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ गुना एलसीएम। दो संख्या कौन है? 306 और छः सौ सत्तावन। एचसीएफ कितना है? इनका एचसीएफ 9 है, पहले से दिया गया है। एलसीएम आपको पता करना है तो यहाँ पर एलसीएम का एलसीएम ही कर देंगे। अब देखो तो 306 और छः सौ सत्तावन बराबर में एलसीएम। अब आपको सर 9 कहाँ गया? तो 9 क्या कर रहा है एलसीएम में? गुना, बराबर किस साइड भेज देंगे तो इधर आकर क्या कर देगा? भाग। ये कंसेप्ट समझ में आया? अब इसको कटा दो, नौ तिया सत्ताईस, ये हो गया कितना? छत्तीस, नौ चौका छत्तीस कट गया, यानी चौंतीस गुना छः सौ सत्तावन आ गया, जो कि एलसीएम आ गया। अब इनको गुना करके लिख देंगे तो छः सौ सत्तावन और चौंतीस को गुना करेंगे, सात चौका अट्ठाईस की आठ हासिल दो, पाँच चौका बीस दो बाईस, छः चौका चौबीस दो छब्बीस, सत्तर के इक्कीस की एक, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह, छत्तीस अठारह और एक उन्नीस, ये आठ दो एक तीन, छः छः बारह एक तेरह, नौ दो ग्यारह एक बारह, एक एक दो, बाईस तैंतीस छः अड़तीस, बाईस तीन सौ अड़तीस। ये क्या आया? एलसीएम। तो आपसे क्या पूछा गया था कि एलसीएम ही बताओ ना, तो लास्ट में लिखेंगे अतः एलसीएम बराबर बाईस तीन सौ अड़तीस your answer. ठीक है, तो जब भी ये प्रश्न आएगा तो क्या आप बना पाओगे? आपको ऐसे भी प्रश्न पूछ सकता है कभी कभी कि इतना और इतना का एलसीएम, मतलब एलसीएम इतना और इतना, मतलब एलसीएम दिया रहेगा, आपसे एचसीएफ पूछ लिया जाएगा। तो क्या करिएगा, दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ इंटू एलसीएम लिखिएगा और दो संख्या यहाँ पर लिख लीजिएगा और यहाँ पर जो एलसीएम दिया रहेगा एलसीएम का मान लिख लेंगे, एचसीएफ निकालना है तो एचसीएफ ज्यों का त्यों रखेंगे, फिर जो गुना में रहेगा इधर भाग में जाएगा, अपने आप आपको एचसीएफ आ जाएगा। तो एक ही क्वेश्चन पर दो कंसेप्ट, ठीक है। तो इस बात को समझना जरूर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब भी आता है तो दो मार्क्स में आएगा शॉर्ट में, ठीक है। आपको हमने स्टार्टिंग में ही कह दिया था कि पांच नंबर का सिर्फ इससे आता है, एक दशमलव एक से, ठीक है ना, तो ध्यान रखना है। आ जाओ क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच है कि जांच कीजिए कि क्या किसी भी प्राकृतिक संख्या एन के लिए संख्या छह के पावर एन अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। अब मेरे भाई एक बात याद रखना, आप बहुत जगह पढ़े होंगे शायद इस क्वेश्चन को कि सिक्स के पावर एन वाला आपको अभी तक समझ में नहीं आया होगा, मैं गारंटी दे रहा हूं। क्या आपको समझ में आया है? समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना कि सर हम पहले ही समझ गए थे। ये देखो ऐसा सिक्स के पावर एन क्वेश्चन है कि हमारे टीचर बताते हैं और आप लोग भूल जाते हो, लेकिन हम ऐसे बताएंगे कि आप कभी भूल नहीं पाओगे। कैसे, आइए देखो, सिक्स के पावर एन को बोला है कि क्या ये जीरो पर समाप्त हो जाएगा, तो जीरो पर समाप्त कब होगा पहले ये जानेंगे। कोई भी संख्या जीरो पर समाप्त कब हो सकता है, जब वो संख्या जो भी दिया हो वो संख्या दो और पांच दोनों से कट जाए तो समझो कि वो जीरो पर समाप्त होगी। जैसे हमने लिया एक दस, तो दस जो है ना ये दो और पांच से कट जाएगा, तो दस को बोल सकते हैं कि जीरो पर समाप्त हो जाएगा। हमने लिया बीस, हम चेक करेंगे दो से कटेगा, हाँ, पांच से, हाँ, तो ये जीरो पर समाप्त होगा। हमने लिया सौ, क्या ये जीरो पर समाप्त हो जाएगा? बिल्कुल, क्योंकि दो से भी कटेगा और पांच से भी कटेगा। हमने लिया नब्बे, दो और पांच दोनों से कटेगा, जीरो पर समाप्त हो जाएगा। लेकिन आपके जो क्वेश्चन में दिया है पांच नंबर में, वो दिया है सिक्स, क्या दिया है? सिक्स, तो फिर क्या बोलोगे, क्या जीरो पर समाप्त होगा? नहीं होगा। क्यों? हम यहां पर छह लिख लिए, दो से कट जाएगा, सही है, लेकिन पांच से कटेगा क्या? नहीं कटेगा। तो जो संख्या दो और पांच से कट जाए उसी को बोलेंगे कि ये जीरो पर समाप्त होगा, अदरवाइज सिर्फ एक से भी कटे तभी भी बोलेंगे नहीं होगा, आपको दोनों से ही कटना होगा, याद रहेगा। तो फिर क्या बोलेंगे कि जो सिक्स के पावर एन है इसको तोड़ेंगे फैक्टर छह का, तो दो गुना तीन होगा, और पावर में एन, ऐसे लिख लेंगे। तो ये जो है ना छः ना, ये दो से दो से तो कट रहा है लेकिन पाँच से नहीं कट रहा है, तो फिर हम इसको क्या बोलेंगे, यह संख्या, ज्यादा कुछ नहीं लिखना है, यह संख्या सिर्फ दो से विभाजित है, सिर्फ दो से विभाजित है, पांच से नहीं। अतः अतः सिक्स के पावर एन, सिक्स के पावर एन जीरो पर, जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती है। ये जो मेरा कंसेप्ट है ना, इस कंसेप्ट को हमेशा याद रख सकते हो, नहीं तो हम देखते हैं बहुत सारे बच्चे हमारे पास आते हैं डाउट लेकर के, सर जी हमको समझ में नहीं आता है, हमारे टीचर तो ऐसे कराए हैं वैसे कराए हैं, आपको समझ ही में नहीं अभी तक आया होगा। तो मेरा बात मानो, सिर्फ और सिर्फ ऐसे करके लिख देना, आपको कोई टीचर काट नहीं सकता है, और उनको डीपली में समझा दोगे तो फिर तो आपके ऊपर वो बहुत खुश भी हो जाएंगे। ठीक है, जो हमने बोला वो काम बोलना, ये नहीं कि गलती बोल दोगे और टीचर खुश हो जाएंगे, हमको भी कंप्लेन लेकर आके आ जाओगे कि क्या पढ़ाए हो आप। ठीक है, तो बात को समझो, जो बोलते हैं वो करते रहो, फिर आपको कोई दिक्कत हो नहीं सकता। हमारा कंसेप्ट ही कुछ अलग है मेरे भाई। मैं धीरे धीरे पढ़ाने की इसलिए कोशिश करता हूँ कि हमारे सभी स्टूडेंट को एक ही बार में सारे कंसेप्ट समझ में आ जाए, बार बार मेरा वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े। ठीक है, चलो छह नंबर देखो। छह नंबर क्या है? छह नंबर है कि सात गुना ग्यारह, सात गुना ग्यारह गुना तेरह प्लस तेरह, और, और क्या है, सात गुना छः गुना पाँच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक और प्लस पाँच। ये आपका क्वेश्चन है। ये बोला है कि भाज्य संख्या क्यों है। अब भाज्य संख्या क्यों होता है बताओ? भाज्य संख्या हम उसे बोलते हैं जो एक और अपने आप के अलावा भी किसी नंबर से डिवाइड हो, तो समझो कि वो भाज्य संख्या है, जिसको इंग्लिश में कंपोजिट नंबर बोलते हैं। ठीक है, तो दिखाओ ये क्यों है। तो पहले क्या करेंगे, इसको हल करेंगे। सात ले और ग्यारह से करेंगे सतहत्तर, सतहत्तर और तेरह से गुना करेंगे कितना होगा, सत्तर के इक्कीस की एक हासिल दो, सत्तर के इक्कीस सदू बाईस तेईस, और ये हो जाएगा सतहत्तर, एक दस सात दो नौ, नौ सौ एक, ठीक है। और इसमें तेरह जोड़ेंगे ना, तेरह, तो चार एक, और ये नौ सौ चौदह होगा क्या? नहीं, यहाँ पर दस हो जाएगा यार, क्योंकि सात तीन दस जीरो हासिल दिया दस, ये दस सौ चौदह आ जाएगा। कितना आएगा इसको गुना करने पर और जोड़ने पर? दस सौ चौदह। और इसको करेंगे तो कितना होगा? सात छक बयालीस, पंचौ का बीस, बीस दूनी चालीस, चालीस ते एक सौ बीस, एक सौ बीस और बयालीस ले करेंगे, एक सौ बीस और बयालीस ले गुना करेंगे, दो सौ चालीस, जीरो आठ चार, ये जीरो चार आठ दस पाँच सौ चालीस और पाँच जोड़ देंगे, ये हो जाएगा पचास पैंतालीस। जब गुना करके इनको जोड़ दिए तो पचास पैंतालीस और दस चौदह, इतना आ गया। अब ये जो आया है, अब आपको ये देखना है क्या एक से कटेगा? बिल्कुल, ये भी कटेगा, ये भी कटेगा। अपने आप से कटेगा, बिल्कुल, दस चौदह से डायरेक्ट कट जाएगा, पचास पैंतालीस ले भी डायरेक्ट कट जाएगा। एक और अपने आप से तो कट रहा है। अब ये चेक करेंगे क्या कोई अलग नंबर से कटेगा, तो दस चौदह जो है ना दो से कट जाएगा। तो समझ जाओ, एक और अपने आप के अलावा किसी भी एक नंबर से कट जाए तो फिर ये भाज्य संख्या है। पचास पैंतालीस एक और अपने आप से कट रहा है, पाँच से भी कट जाएगा, तो समझ जाओ दोनों क्या है, भाज्य संख्या है। तो क्या लिखेंगे, यह भाज्य संख्या, भाज्य संख्या है, ठीक है, जो एक और अपने आप, अपने आप के अलावा भी, अपने आप के अलावा भी अलग नंबर से, अलग नंबर नहीं, अलग संख्या से, अलग संख्या से विभाजित होगा, अतः यह भाज्य संख्या है। ठीक है, ये हुआ कंसेप्ट, समझ में आया? तो जब भी आपका क्वेश्चन आए मेरा कंसेप्ट लगाओ, आप कभी अपने लाइफ में नहीं भूल पाओगे। ठीक है, चलो छह नंबर हो गया, सात और लास्ट है। सात नंबर क्या है? सात नंबर में बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूजन में रहते हैं। सात नंबर है कि किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान को एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। तो मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, तो कितने समय बाद पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? देखो इसमें दो लोग हैं, ये देखो ग्राउंड हो गया, थोड़ा मेरा उतना अच्छा नहीं है ग्राउंड, आप लोग अच्छा बनाना, हमें फिगर बनाने उतना अच्छा से आता नहीं है, ठीक है। तो इसमें कौन कौन लोग हैं, सोनिया है और रब्बी है। तो सोनिया को इस चक्कर को यहाँ से मान लो रन अप स्टार्ट किया, तो सोनिया जो है, ये जो सोनिया है, सोनिया को 18 मिनट लग रहा है। कितना मिनट? 18 मिनट। यहाँ से सोनिया स्टार्ट की, ठीक है। अब रबी को कितना लगा है? रबी को 8 मिनट। रबी है ना, क्या है इसमें, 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 इसमें क्या था? रबी ही था। रबी को कितना लगा है? 12 मिनट। ओके, रबी को देखो, इसी मैदान को सोनिया को 18 मिनट लग गया दौड़ने में और रबी को 12 मिनट ही लग गया। तब आपसे पूछा जा रहा है कि बताओ कि वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय से चलना प्रारंभ करेंगे। देखो, एक ही समय और एक ही स्थान से दोनों दौड़ना प्रारंभ किया है, एक ही दिशा में भी और एक ही दिशा में भी, एक ही साथ, मतलब यहाँ वो भी है और यहाँ सोनिया रवि दोनों है, समय एक ही है और एक ही दिशा, मतलब ऐसे ही दोनों स्टार्ट किया है, ठीक है। तो कितने समय बाद पुनः स्थान पर मिलेंगे, मतलब बताओ दोनों, मतलब एक ही स्थान पर दोनों कब मिलेगा, ये बताना है, ठीक है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन कहे कि कितने समय बाद एक ही जगह दोनों मिले, यानी कम से कम की बात किया जा रहा है कि कितने कम समय में दोनों मिल जाएंगे, यानी यहाँ पर कंसेप्ट छुपा हुआ है कम से कम समय में कब दोनों मिलेंगे। तो कम से कम की बात करें तो सीधा आपको क्या करना है, आपको इसका एलसीएम निकाल देना है। क्या निकालना है? एलसीएम। जब अधिकतम का बात करें तो एचसीएफ निकाल देना है। तो निकालिए एलसीएम, 12 का फैक्टर तोड़िए, दो गुना दो गुना तीन हो जाएगा, और सोनिया का 18 है ना, 18 क्या होगा, दो गुना तीन गुना तीन। एलसीएम निकालिए, एलसीएम में क्या होता है, आ, जो एचसीएफ रहता है उसके अलावा सारे चीज़। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पर एलसीएम ना निकाल करके पहले एचसीएफ निकालते हैं। ऐसे यहाँ पर काम नहीं है, लेकिन एलसीएम का काम है तो उसमें एचसीएफ का जरूरत होता है। तो एचसीएफ निकालते हैं तो क्या होगा, दो को दो में से एक को दो लिख लेंगे, अरे दोनों तीन मिल रहा है तो एक को तीन लिख लेंगे, तो तीन दो छः, एचसीएफ छः हो गया। अब इसका एलसीएम निकालेंगे तो जो एचसीएफ है उसको लिखेंगे, जो बच गया वो सारे को लिखेंगे। दो और तीन बच गया है तो दो और तीन को लिख लेंगे, तो तीन दूना छः, छः चार के छत्तीस, यानी छत्तीस मिनट बाद सोनिया और रवि दोनों एक ही स्थान पर मिलेंगे। लिख देंगे यहाँ पर, अतः रवि और सोनिया 36 मिनट बाद दोनों एक ही स्थान पर मिल जाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्लास समझ में आप लोग को अच्छे से आया होगा। कोई डाउट कोई दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और जो लोग चाहते हैं कि क्लास 10वीं की बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करें, पूरा फुल कोर्स करें, आप हमारे व्हाट्सअप, व्हाट्सअप नहीं, व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हो। बट आपको क्या करना है, डायरेक्ट आपको बताते हैं कि प्ले स्टोर से Carb Academy app, C A R B Carb A C A D E M Y, Carb Academy ऐप को Download करें या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मात्र आपको चार सौ निन्यानवे में आपको पूरा फुल कोर्स कराया जा रहा है। तो जिनको ज्वाइन करना है जल्द से जल्द ज्वाइन करें और अपना कोर्स बहुत ही कम समय में अच्छे से कंप्लीट करें। और ये फी जो है एक मंथ का नहीं है, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा तब तक के लिए फी है मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। तो जिनको ज्वाइन करना है जल्द से जल्द ज्वाइन करें और पढ़ाई खूब अच्छे से करना है, मेहनत करते रहना है, क्योंकि अब आपके पास टेंथ में कुछ करने के लिए आ गया है तो कुछ कर दिखाना है तो मेहनत करना होगा, हार्डवर्क करना होगा। हार्डवर्क करिए, हम आपके साथ हैं। जो डाउट जो दिक्कत आता है हम आपके साथ हैं। तो फिर आप क्यों नहीं पढ़ते हो? जो भी डाउट होगा हम हमेशा समझाने के लिए आप लोग के लिए अलग से टाइम निकालते हैं, नोट्स देते हैं, डाउट क्लास अलग से देते हैं, टेस्ट सीरीज देंगे, सारा चीज़ मात्र चार सौ निन्यानवे में। तो जिनको ज्वाइन करना है जल्द से ज्वाइन करें। जो लोग को नहीं करने आ रहा है वो लोग हमारे इस नंबर पे कॉल करके सर से बात करो और बताओ, पूछो क्या आपको कमी आ रहा है, कैसे क्या होगा। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों। Thank you.